सल्मान खान और संजेलीला भंसाली के इंशालला में दोनों की एपिक रियूनियन को देखने के लिए फ्रांस काफ एक्साइटिड थे इस फिल्म के जरिये लोगों को सल्मान और आल्याभट की जोड़ी देखने को मिलती लेकिन लगता है किसमत को कुछ और ही मनजूर था खबरे थी कि सल्मान और भंसाली के बीच पर्सनल क्लैश इस आ गई थी जिस वज़ा से सल्मान ने एक फिल्म छोड़ दी जिसके बाद से चर्चा हैं कि अब इद दो हजार बीस पर सल्मान की कौन से फिल्म रिलीज होगी वहीं भाईजान के फैंस के लिए हमारे पास एक जबरदस खबर है रिपोर्ट्स की माने तो सल्मान ने आक्शन त्रिलर फिल्म राधे साइन कर ली है ये फिल्म कॉरियन फिल्म की रिमिक नहीं बलकि updated वर्जिन होगी हालकि ये कौन सी कॉरियन फिल्म होगी इस बात का फिलाल खुलासा नहीं हुआ है खास बात तो ये है कि बज्रंगी भाईजान में बज्रंगी बनने के बाद अब सल्मान खान इस बार इट पर राधे बन कर बर्दे पर धमाल करने वाले हैं बता दें कि इस बात की जानकारी बॉलिवुड क्रिटिक के आरके ने एक ट्वीट के जर्ये दी है और बताया कि इस फिल्म का डारेक्शन पर भूद देवा करेंगे और यह फिल्म 2020 की इड़ पर रिलीज होगी बताते चलें कि एक इंट्रव्यू के दुरान खुष सल्मान ने भी एक अबूला था कि अगले साल इड़ पर उनकी फिल्म जरूर आएगी हाला कि फिल्म के टाइटल को लेकर फिलाल कोई ओफिशल अनाउंस्मेंट नहीं हुई है लेकिन इतना जरूर है कि जहां इंशाला के बंद होने से फ्रांस निराश हो गए थे वहीं सल्मान खान एक बार फिर अपने फ्रांस के चहरों पर खुशी ले आए हैं वहीं ये भी कहना गलत नहीं होगा कि अगले साल बॉलवुद के खिलारी अक्षे के साथ सल्मान की टककर होना तो तैय है क्यूंकि अगले साल इट पर अक्षे फिल्म लक्ष्मी बॉंब लेकर आ रही है अब देखने वाली बात तो यह होगी कि इन दोनों में से अगले साल फ्रांस से एडी कौन ले जाएगा पता दें कि इसके अलावा सल्मान इस साल फिल्म दवंग 3 लेकर आ रही है और इस फिल्म का डिरेक्शन भी प्रभु देवा ही कर रही है बता देंगी फिल्म सल्मान के साथ सुनाक्षी सिना भी इंपॉर्टर ट्रोल में नज़राएंगी और ये फिल्म इस साल 20 दिसम्बर को रिलीस होगी करेंगी यहांगी इंपुर्ण ऑड़राम में रिल्म इंपूर्ण। लेंगी फिल्म सीरवर्ण। अर्ण भारे की बता देंगी और ड जड़ता दो किरूं भी करते हुआ अर पने लीके उतिमं। झाल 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 झाल